दोस्तों, यदि आप चाहते हैं बिहार से डीएलएड करना तो आपके लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है, क्योंकि बिहार डीएलएड का पूरी ऑफिशियल कैलेंडर आ चुकी है कि आपकी जो फॉर्म है कब से कब तक भरे जाएंगे, आपकी परीक्षाएं कब होगी, कौन कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकते हैं, उन तमाम जानकारी को इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। मुख्य रूप से कई सारी जानकारी हम आपको बताएंगे जो समझना आपके लिए बेहद ज़रूरी है अगर आप चाहते हैं बिहार से डीएलएड करना तो, क्योंकि यहाँ पर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति एक डीएलएड का आपको फॉर्म फिलअप करवाएगी। फॉर्म फिलअप के बाद आपकी एंट्रेंस एग्जाम होगी। एंट्रेंस जो बच्चे क्वालिफाई करेंगे बहुत ही कम दरों में आप बिहार से जो है डीएलएड कर सकते हैं। तो इसमें कुछ चीज़ें समझना जरूरी है कि इसमें आपकी उम्र सीमा क्या होगी, आपकी योग्यता क्या होगी, क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, इसकी सिलेबस क्या होती है, किस प्रकार इसमें चयन प्रक्रिया होता है, उन तमाम जानकारी को हम अभी आपको बताने जा रहे हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक करिएगा और इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर आप बिहार डीएलएड करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए कंप्लीट होने वाली है। सभी जानकारी को एक ही वीडियो में हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। फिलहाल स्क्रीन पर चलते हैं, पूरी डिटेल में जानकारी को आप तक आप बताते हैं। अभी आप देख पा रहे होंगे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा ऑफिशियल कैलेंडर जारी किए गए हैं। इसके मदद से ही पूरी जानकारी बताए गए हैं कि कब आपकी क्या होगी बिहार डीएलएड का। नीचे जब आप आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे जनवरी महीने में ही आपकी राज्य के सभी डीएलएड कॉलेज में नामांकन हेतु संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 के लिए विज्ञापित प्रकाशन एवं आवेदन प्राप्त करने की जो तिथि है जारी किए गए हैं। यानी आप सभी का आवेदन जो स्टार्ट होंगे ऑनलाइन वो 10 जनवरी 2024 से 25 जनवरी 2024 के बीच में आप सभी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब जो लोग आवेदन करेंगे तो वो उनका एक एंट्रेंस एग्जाम लिया जाएगा। एंट्रेंस एग्जाम जो कैंडिडेट देंगे तो उनका एक आंसर की, जिसे आप उत्तर कुंजी के नाम से जानते हैं, वो जारी किया जाएगा, जो कि 20 मार्च 2024 से लेकर 25 मार्च 2024 के बीच ये रहेगा। अब उसके बाद आपका जो रिजल्ट है वो जारी किया जाएगा, वो अप्रैल 2024 में रहने वाले है। तो आइए और भी जानकारी आपको डिटेल में बताते हैं और आप भी पूरी जानकारी खुद से रीड आउट कर सकते हैं। इसके लिए आपको गूगल ओपन करना है, गूगल में टाइप करना है Online Update STM. आपके सामने ये फर्स्ट वेबसाइट मिलेगा जिसको आपको ओपन करना है। बाकी नीचे आएंगे तो यहाँ पर लेटेस्ट अपडेट में या नीचे एडमिशन वाले सेक्शन में आपको मिलेगा Bihar Deled Entrance 2024 नोटिफिकेशन, जिस पर आपको क्लिक करना है। पूरी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे Online Apply करने की तिथि हमने बता दिया, 10 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, 25 जनवरी तक आपके चलने वाली है। इसके अलावा इसमें कौन कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं उसके बारे में भी आपको जानना है। तो नीचे आएंगे तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी बताया गया है कि इसके लिए पात्र कौन होंगे। तो देखिए, इसके लिए आवेदन करने वाले बिहार के जो है मूल निवासी होनी चाहिए। आवेदक कम से कम 12वीं पास हो या वैसे बच्चे जो 12वीं की परीक्षा भी देने वाले हैं वो बच्चे भी फॉर्म को भर सकते हैं जो में आ, इस बार परीक्षा देंगे इंटर का, उनके लिए भी इसमें मौका दिए गए हैं। देखिए, बारहवीं में जो पास कर चुके होंगे उनको आ, कम से कम जो है पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए और जो रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट होते हैं उनको यहाँ पर पैंतालीस प्रतिशत अंक भी होंगे अगर बारहवीं में, तो भी वो इसके लिए एलिजिबल है, वो ज़रूर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब आपकी उम्र क्या होगी, तो उम्र आपकी सत्रह वर्ष होनी चाहिए एक जनवरी 2024 के अकॉर्डिंग। अब कैसे पता करेंगे कि आपका उम्र 17 वर्ष है या नहीं है, तो इसके लिए हमने एज वाले में एज कैलकुलेटर दिया है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस वेबसाइट पर आपको रिडायरेक्ट करेगा। आपका जो डेट ऑफ बर्थ होगा, जैसे मान लीजिए आपका डेट ऑफ बर्थ जनवरी महीना है, पाँच एक तारीख है और 2000 मान लीजिए पाँच है, तो यहाँ पर आप इस प्रकार जनवरी यानी आप अपना महीना लिखिएगा, यहाँ पर डेट लिखिएगा और यहाँ पर साल लिखिएगा और कब तक का आपको डेट काउंट करना है, तो इसमें डेट आपके काउंट जनवरी एक जनवरी 2024 के अकॉर्डिंग किया जा रहा है, तो आपको एक जनवरी 2024 यहाँ पर लिखना है, कैलकुलेट करना है। जैसे ही कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर बता देगा कि आपका जो एज है उन्नीस साल पूरा हो रहा है, तो आप जरूर इसके लिए एलिजिबल है, क्योंकि सत्रह साल ही यहाँ पर बोला गया कि आपका उम्र इस एज तक होनी चाहिए। अगर मान लीजिए सत्रह साल से एक दिन भी अगर अधिक है या सत्रह साल भी हो रहा है, फिर भी आप इसके लिए पात्र हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर पैटर्न क्या होता है उसके बारे में समझिए। तो पैटर्न देखिए, इसमें सबसे पहले फॉर्म भरने के बाद आपका एग्जाम होता है। एग्जाम की जो अवधि होगी दो अढ़ाई घंटे का होगा। एग्जाम आपकी ऑनलाइन माध्यम से, सीबीटी माध्यम से होंगे। सभी प्रश्न जो होंगे एमसीक्यू होगा, मतलब चार आपको ऑप्शन दिए जाएंगे, एक कोई भी ऑप्शन सही लगे उससे आपको रंगना होगा। पेपर जो होगा वो इंग्लिश हिंदी दोनों माध्यम में उपलब्ध होगा। अब इसमें कुल प्रश्नों की संख्या 120 होते हैं और 120 मार्क्स के होंगे, मतलब एक प्रश्न एक नंबर के होंगे, कोई निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होता है। इन बातों को ध्यान रखिएगा। इसका सिलेबस क्या होता है, तो सिलेबस के बारे में समझ लीजिए। इसमें जो कैंडिडेट फॉर्म को भरेंगे उस समय आपसे पूछा जाएगा कि आप हिंदी या उर्दू रखना चाहते हैं, तो सामान्य लैंग्वेज में जो कैंडिडेट अगर हिंदी रखेंगे तो 25 नंबर का हिंदी आएगा, कोई उर्दू रखेंगे तो उनका 25 नंबर का यहाँ पर उर्दू आएगा, 25 नंबर का ये होगा। गणित सबके लिए रहेगा, 25 मार्क्स का, 25 प्रश्न पूछे जाएंगे 25 अंकों का। विज्ञान से प्रश्न 20 रहेंगे, 20 अंक का, और सामाजिक अध्ययन से आपके 20 प्रश्न पूछे जाएंगे, 20 अंक का। सामान्य इंग्लिश से प्रश्न रहेंगे 20 प्रश्न 20 अंक का रहेगा। रीजनिंग से 10 प्रश्न 10 अंक का रहेगा। कुल 120 प्रश्न होंगे, 120 अंकों का होने वाला है। अब आपके मन में ये डाउट होगा कि इसके लिए हमारा एग्जाम कब होगा, ये बताइए। देखिए, आप सभी का जो एग्जाम का डेट है वो ऑलरेडी जारी कर दिए गए हैं कैलेंडर में। आपकी एग्जाम 6 मार्च 2024 से लेकर 25 मार्च 2024 के बीच में कंडक्ट कराए जाएंगे। तो अभी से ही आपको प्रिपरेशन भी करना होगा। अगर तैयारी नहीं करेंगे तो फिर आपका जो सिलेक्शन है इसमें नहीं हो पाएगा। तो इसलिए जो हमने आपको पैटर्न बताया है, एग्जाम का सिलेबस बताया, उस पैटर्न पर तैयारी करिए। दसवीं का ही इसका पैटर्न रहता है, लेकिन थोड़ा सा लेवल जो है दसवीं से अप कर दिया जाता है, कॉम्पिटेटिव लेवल का इसमें पूछा जाता है। ऑनलाइन जब आप अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर पेमेंट करना होगा। अगर आप जनरल, ईबीसी, बीसी, ओबीसी वाले हैं तो आपको नौ सौ साठ रुपये देने होंगे और एससी, एसटी दिव्यांग होंगे तो सात सौ साठ रुपये का पेमेंट करना होगा। ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट आपको आवश्यकता पड़ेंगे, उससे आप अभी से बनवा कर रख लीजिए। जो आपके आधार कार्ड होंगे, आपके बैंक खाता पासबुक होंगे, बारहवीं के अंक प्रमाण पत्र होंगे, बारहवीं का आपके सर्टिफिकेट होंगे, दसवीं का अंक प्रमाण पत्र और दसवीं का सर्टिफिकेट चाहिए, आपका निवास प्रमाण पत्र चाहिए, जाति प्रमाण पत्र चाहिए। अगर आपको रिजर्वेशन का बेनिफिट लेना है तो ये आपको लगाना पड़ेगा, मोबाइल नंबर लगाना होगा, ईमेल आईडी लगाना होगा और, और एक हाल का आपका फोटो होना चाहिए। तो ये आपकी आवश्यक दस्तावेज है। ऑनलाइन अप्लाई कैसे होगा, तो ऑनलाइन अप्लाई करने का भी लिंक आपको इसी वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर जैसे ही उसका लिंक आता है, लिंक आपको मिल जाएगा, शॉर्ट नोटिफिकेशन देख पाएंगे, डिटेल नोटिफिकेशन देख पाएंगे। ये आपकी ओवरऑल जानकारी थी। देखिए अब कहेंगे सर इसमें एक सौ बीस प्रश्न होंगे, एक सौ बीस अंकों का, तो हमें सरकारी कॉलेज चाहिए, तो कितने नंबर लाने चाहिए, किस अनुसार हम तैयारी करें ताकि मेरा सरकारी कॉलेज मिल पाए। तो देखिए भाई, अगर आप जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले हैं तो कम से कम कोशिश करना है अस्सी प्लस प्रश्न जो है आपको सही करने का। अस्सी प्लस अगर प्रश्न आप सही करते हैं तब जाकर आपको सरकारी कॉलेज मिलेंगे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ही कंपटीशन होते हैं, बहुत बच्चे फॉर्म को डालते हैं और कंपटीशन हाई होते हैं, तो प्रिपरेशन को अच्छे से करिए। अगर मान लीजिए आपका एस सी एस टी वाले कैंडिडेट है, आपका पचहत्तर भी आता है, फिर भी सही है, आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। चॉइस फिलिंग जब करेंगे उस समय ये सब जानकारी पूछी जाती है। तो हमने ऑलरेडी बिहार डीएलएड 2023 में भी काफ़ी सारे अपडेट आप सभी के लिए बताया और काफ़ी हेल्पफुल रहा है, काफ़ी सारे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। आगे भी मैं सारी अपडेट आप तक साझा करता रहूँगा जैसे जैसे जो अपडेट आएगा। आप सभी से निवेदन है कि अभी तक आपने हमारे साथ WhatsApp Channel से नहीं जुड़ा है तो जाकर जुड़ जाइए, ये बिल्कुल निःशुल्क होता है। यहाँ पर जुड़ने से बेनिफिट होगा कि जानकारी आप तक हम सबसे पहले अपडेट करते हैं यहाँ पर और टेलीग्राम पे, तो जाकर जुड़िएगा, सभी अपडेट आपको वहाँ पर हम उपलब्ध कराते रहेंगे।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको पूरी जानकारी बताया बिहार डीएलएड 2024 के लिए आपकी उम्र सीमा, आपकी सिलेबस, आपकी चयन प्रक्रिया, डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेंगे, उन तमाम जानकारी के बारे में हमने आपको बताया। अगर फिर भी किसी भी प्रकार की डाउट है, कन्फ्यूजन है, आप कमेंट कर सकते हैं। और आप चाहते हैं इसका ऑनलाइन अप्लाई पर वीडियो देखना, आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं ज़रूर इस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।